नमस्कार, Ranawat Diet में आपका स्वागत है। आज आपको बताएंगे प्याज। प्याज एक फूड सप्लीमेंट ही है और इस प्याज को फूड सप्लीमेंट्री के रूप में कैसे खाएं और इसके फ़ायदे क्या हैं वो बताएंगे। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें और साथ ही बेल आइकॉन घंटी दबाना ना भूलें ताकि आपको नए नए वीडियो मिले और जल्दी मिले। प्याज एक जाना पहचाना है। प्याज से भारत सरकार की नींवें भी हिली हुई है। प्याज से सरकारें गई है, जानते होंगे। और गरीब का भोजन प्याज और रोटी है। यही प्याज क्या क्या फ़ायदा देता है उसके बारे में बताएं। प्याज एक उष्ण प्रकृति का है। प्याज उष्णवीर्य है। प्याज कफ वृद्धि वालों को और पित्त वृद्धि वालों को नहीं खाना चाहिए। जिसके मुंह में पानी आता हो, पित्त की वृद्धि होती हो, उनके लिए हानिकारक है। जिनके कफ बढ़ता हो, खांसी होती हो, उसके काम का नहीं है प्याज। और गर्मी के मौसम में सलाद के रूप में खाया जा सकता है। लू नहीं लगती है। जहाँ लू का प्रकोप ज़्यादा हो, गर्मी ज़्यादा लगती हो, तो उस अवस्था में अगर आप प्याज खाएंगे तो आपको लाभ होगा। प्याज कच्चा खाएं उससे एक ये मुंह के अंदर दुर्गंध आने की बात होती है, तो उसके लिए आप ये कीजिए, प्याज को काटिए। प्याज को काटने के बाद पानी में भिगो दीजिए और थोड़ा सा नमक डाल दीजिए। फिर आप प्याज को बाहर निकालिए तो उसकी उग्र गंध है वो दूर हो जाएगी। और उग्र गंध दूर होने से आपको प्याज खाने में परेशानी नहीं होगी। प्याज उष्ण गर्म होने की वजह से आपने देखा होगा ये ज़मीन में होता है, इस हिसाब से जैन बंधु इसको नहीं खाते हैं। प्याज नहीं खाने का कारण यही है कि उसकी जो तासीर है वो एक तमोगुणी है। इस हिसाब से प्याज को आप खाने से पहले शुद्ध कर सकते हैं। प्याज अक्सर होटलों पे, ढाबों पे, घरों में आपने देखा होगा, जो एक तड़का लगाने के लिए, एक सब्जी को बघार देने के लिए प्याज काम में लिया जाता है, जो जगजाहिर है। पूरे भारत में हिंदी में प्याज ही कहते हैं, गुजराती में और मारवाड़ी में इसको कांदा भी बोलते हैं और इंग्लिश में ओनियन भी कहते हैं। तो आप प्याज खाइए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय राम जी की, जय हिंद।